महाराष्ट्र की 48 लोकसभा सीटों पर नतीजों की घोषणा हो गई है। BJP को बहुमत से दूर करने में महाराष्ट्र ने भी योगदान दिया है। महायुति यानी NDA ने 17 सीटों पर जीत दर्ज की है। वहीं महाविकास अघाड़ी एमवीए ने 30 सीटें जीती है। एक सीट सांगली के निर्दलीय उम्मीदवार के खाते में गई है। चुनाव से काफी पहले महाराष्ट्र की राजनीति में बड़े फेरबदल हुए, जो कि कई बार देखने को मिलते हैं। पहले BJP और शिवसेना एक दूसरे से अलग हुई, फिर शिवसेना और एनसीपी दोनों को ही टूट का सामना करना पड़ा। दो पार्टियां चार पार्टियों में बदल गई। दो ने BJP की महायुति का साथ दिया और दो ने एमवीए का। लेकिन कौन किस पर भारी पड़ा, उद्धव की सेना या शिंदे की सेना? उधर शरद पवार की एनसीपी मजबूत रही या अजित पवार की पार्टी? चलिए देखते हैं। पहले एकनाथ शिंदे की सेना वर्सेस udhavthakkarey की सेना की बात करते हैं। एकनाथ शिंदे की शिवसेना ने NDA की ओर से 15 सीटों पर चुनाव लड़ा। वहीं udhavthakkarey की शिवसेना ने इंडिया गुट की ओर से ज्यादा सीटों पर यानी 21 सीटों पर चुनाव लड़ा। वहीं दोनों पार्टी 13 सीटों पर आमने सामने रही। तो 13 में से किसने कितनी सीटें जीती ये देखते हैं। पहली सीट थी मुंबई नॉर्थ वेस्ट की, यहां शिंदे की सेना जीती है और यहां फाइट काफी दिलचस्प भी रही। पहले उद्धव की सेना लगभग जीत के करीब थी, लेकिन आखिरी में केवल 48 वोटों के साथ शिंदे की सेना के रविंद्र वायकर जीत गए। फिर साउथ सेंट्रल मुंबई, यहां उद्धव की सेना ने जीत दर्ज की। मुंबई साउथ, यहां भी उद्धव की सेना जीती। बुल्ढाना में शिंदे की सेना जीती। यवतमाल वाशिम में उद्धव की सेना जीती। हिंगोली में उद्धव की सेना जीती। औरंगाबाद में शिंदे की सेना जीती। नासिक में उद्धव की सेना जीती। शिरडी में उद्धव की सेना जीती। मावल में शिंदे की सेना, कल्याण में शिंदे की सेना, ठाणे में शिंदे की सेना, हटकनंगल में भी शिंदे की सेना ने जीत दर्ज की है। यानी शिंदे की सेना ने 7 सीटों पर जीत हासिल की है और उद्धव की सेना ने 6 सीटों पर जीत दर्ज की है। ये आमने सामने की लड़ाई की हम बात कर रहे थे। इसके अलावा udhavthakkarey की शिवसेना ने 3 और ऐसी सीटों पर जीत दर्ज की है जिसमें उसके सामने महायुति की अन्य पार्टियां भी थी। ये जरूर कहा जा सकता है कि आमने सामने की लड़ाई में वोटर्स ने शिंदे की शिवसेना को चुना, लेकिन ज्यादा सीटें उद्धव की शिवसेना ने जीती है। एक बात ने स्पष्ट रूप से ठाकरे के पक्ष में काम किया है, वो है कई सीटों पर कांग्रेस और एनसीपी के वोट का ट्रांसफर, जो कि udhavthakkarey को मिला। शिवसेना में टूट हुई, लेकिन फिर भी वोट मिला है। अब इन्हें कितना वोट शेयर मिला ये देखते हैं। उद्धव की शिवसेना ने 21 सीटों पर चुनाव लड़ा और 16.8% वोट हासिल किया। वहीं शिंदे की शिवसेना को 12.9 परसेंट वोट हासिल हुआ। दोनों पहले साथ मिलकर जब उन्होंने चुनाव लड़ा था तब उनका वोट शेयर 2019 में साढ़े तेईस परसेंट था। इस बार दोनों सेना का वोट शेयर जोड़ भी दें तो वो पिछले चुनाव की तुलना में बड़ा हुआ दिखाई जरूर देता है, लेकिन वो सीटों में तब्दील नहीं हो पाया। इसके उलट सीटों में दोनों को नुकसान ही हुआ है। अब पवार वर्सेस पवार पर नजर डालते हैं। अजित पवार के गुट वाली एनसीपी और शरद पवार वाली एनसीपी के बीच केवल दो सीटों पर मुकाबला रहा। एनसीपी अजित पवार NDA की ओर से उन्होंने चार सीटों पर चुनाव लड़ा। उधर एनसीपी शरद पवार ने इंडिया गुट की ओर से 10 सीटों पर चुनाव लड़ा। तो क्या रहे नतीजे, ये देखते हैं। दोनों पवार के बीच बारामती और शिरूर में आमने-सामने की लड़ाई हुई। बारामती से सुप्रिया सुले ने जीत दर्ज की। उन्होंने अपनी भाभी और अजित पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार को हराया। वहीं शिरूर से भी शरद पवार की एनसीपी ने जीत दर्ज की है। यहां अजित पवार के उम्मीदवार शिवाजी पाटिल हार गए और डॉक्टर अमोल कोल्हे ने जीत दर्ज की है। वहीं शरद पवार की एनसीपी ने कुल आठ सीटें जीती हैं और अजित पवार की एनसीपी ने केवल एक ही सीट जीती है। अजित पवार की एनसीपी ने चार सीटों पर चुनाव लड़ा और लगभग साढ़े तीन परसेंट वोट हासिल किया। शरद पवार ने दस सीटों पर चुनाव लड़ा और दस परसेंट वोट उन्होंने हासिल किया है। लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजों से जुड़े ऐसे ही विश्लेषण देखने के लिए Quint Hindi की वेबसाइट और यूट्यूब चैनल पर जरूर आएं।
एक अकेला हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाव है।
चार सौ हारने जा रहे हैं।
হাম্বা হাম্বা রো রো করে।
BJP is corrupt.
अब की बार भाजपा तड़ी पार।
पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी।
राम का मंदिर क्या ये सपा और कांग्रेस के लोग बना पाते?